StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
गांधी, नेहरू और पटेल, जी तीन बहुत ही ज्यादा एनिग्मेटिक पर्सनैलिटीज जिनके बारे में हम हमेशा बातें सुनते रहते हैं, आए दिन सियासत के गलियारों में जिनकी आवाजें, जिनकी बातें चलती रहती हैं। देश की एक तरीके से आप इतिहास कहें या फिर राजनीति कहें, इन तीनों के इर्द गिर्द घूमती रहती थी, घूमती रहती है और संभवतः हमेशा ही घूमती रहेगी और रहनी भी चाहिए शायद। हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में या फिर पॉलिटिकल साइंटिस्ट की बातों में जब भी हम इनके बारे में बात करते हैं तो इनके सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस पे बातें होती हैं। कई बार लोग कुरेद कुरेद के इनके बीच आपसी मतभेदों को भी, जो आइडियोलॉजिकल स्टैंड पे होते थे, उनको भी सामने रखते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि इन तीनों का जो काफी मतभेद हुआ करता था, उसके बावजूद कोई एक ऐसा इंसान था, एक ऐसा एंथ्रोपोलॉजिस्ट था जिसके प्रति इन तीनों का बहुत ही विशेष लगाव था, बहुत ही ज्यादा प्रभावित रहते थे तीनों उस व्यक्ति से। उसकी फोटो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। गांधी उसे अपना बेटा मानते थे तो नेहरू उसे अपना साथी मानते थे। नमस्कार, मैं उत्कर्ष सिंह एंथ्रोपोलॉजी सीरीज के इस नए लेक्चर में आज बात करने वाला हूं the angel of Indian tribals यानी Verrier Elwin के बारे में। स्क्रीन पे लगी इस फोटो को आप देख सकते हैं, ये Verrier Elwin है और यहाँ पे आपको उनके कई सारे काम, उनकी एक तरीके से बायोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट को हम कवर करेंगे, उनके सिग्निफिकेंस, रोल, इन सारी बातों को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो कि अगर एंथ्रोपोलॉजी के पर्सपेक्टिव से कहें तो अक्सर एक क्वेश्चन आपके UPSC ऑप्शनल्स में आता है, रोल ऑफ इंडियन एंथ्रोपोलॉजिस्ट, या फिर आप बात करते हो किसी भी कॉलोनियल एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अगर सिग्निफिकेंस या उनके कंट्रीब्यूशन की, तो हमेशा यहाँ पे इन लोगों की बात होती है, रोल या कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन और फॉरेन एंथ्रोपोलॉजिस्ट। तो Verrier Elwin उनमें से एक मेजर, एक प्राइम एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं जिनके बारे में हमें बात करनी चाहिए। ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए पहले इनके बेसिक्स के बारे में जानते हैं, इनकी अर्ली लाइफ के बारे में जानते हैं। तो ये बेसिकली एक ब्रिटिश यानी कि एक यूरोपियन एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, एक तरीके से ये ट्राइबल एक्टिविस्ट भी थे और साथ ही साथ ये एथनोलॉजिस्ट थे, यानी कि एथनोग्राफिकल वर्क्स को भी ये कंडक्ट किया करते थे। अर्ली लाइफ की अगर आप इनको ट्रेस करके देखते हो तो ये मिशनरीज के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन गांधी जी के प्रभाव में आते आते 1935 के टाइम फ्रेम के आसपास इन्होंने अपना पुराना वर्क छोड़ करके इनफैक्ट 1935 में तो खुद इन्होंने हिंदुइज्म को अडॉप्ट कर लिया था। एथनोलॉजी की हमने बात की और एथनोग्राफी की बात की तो इनका गोंड्स की जो ट्राइब है, मुरियास की जो ट्राइब है और बैगास की ट्राइब है, उसके ऊपर एक इंटेंस आप कहो तो एक एथनोग्राफिक वर्क आपको एंथ्रोपोलॉजी में देखने को मिल जाता है। अब इनके बारे में खासियत ये है कि ये फर्स्ट ऐसे आपको देखने को मिलेंगे फॉरेनर थे जिनको इंडिया की सिटीजनशिप मिली पोस्ट इंडिपेंडेंस इन 1954। साथ ही साथ जब अंसी, यानी कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा एंथ्रोपोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया, इसका फॉर्मेशन जब होता है 1945 में, two years before the independence, यहाँ पे इस संस्था को रखा जाता है, इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है, इसको इंस्टीट्यूट किया जाता है, तो उसके ये पहले डिप्टी डायरेक्टर थे। डायरेक्टर के बारे में शायद आपने कई बार सुना हो, बी एस गुहा, जिन्होंने इंडिया का रेशियल क्लासिफिकेशन भी दिया हुआ है। वो इंडिया के जब इसको ऑर्गेनाइज किया गया, इसको इंस्टीट्यूट किया गया, तो वो फर्स्ट डायरेक्टर थे और Verrier Elwin उनके अंडर में आप कह सकते हो या उनके साथ में आप कह सकते हो as a first deputy director of anthropological survey of India. सोच के देखिए, इंडिया की एक इंस्टीट्यूट है, एक एंथ्रोपोलॉजिकल जो वर्क है, उसमें जो डिप्टी डायरेक्टर है कोई एक फॉरेनर या फिर कोई एक कॉलोनियल इंसान है, और वो भी इतने लेटर फेज में। अगर आप अर्ली फेज की बात करते हो, जब आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया बनी थी या फिर बाकी सोसाइटीज की बात करते हो, उस समय तो आपको समझ में आता है एटीन हंड्रेड्स में इवन इंडियन नेशनल कांग्रेस का जब फॉर्मेशन हो रहा था तो आपको देखने को मिलता है शुरुआती जो लोग उसको प्रिसाइड कर रहे थे या फिर अगर आप प्रिसाइड नहीं कहो, अगर उसके फॉर्मेशन में आप जुड़े हुए लोगों को देखते हो, जैसे ए ह्यूम्स का नाम आता है, तो कई सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन, या फिर अगर इसकी एएसआई की बात करते हो, एशियाटिक सोसाइटी की बात करते हो, तो उसमें भी विलियम जोन्स और बाकी कई सारे कॉलोनियल या फिर नॉन इंडियन नेटिव्स लोगों का नाम आता है। पर लेटर फेज में समटाइम अराउंड द इंडिपेंडेंस, वहां पे किसी फॉरेनर का, किसी नॉन इंडियन का ऐसी सिग्निफिकेंट इंडियन ऑर्गेनाइजेशन की पोस्ट को होल्ड करना अपने आप में बहुत ही ज़्यादा एक क्रूशियल स्टेप देखा जा सकता है, एक बहुत ही सिग्निफिकेंट बात uh, कही जा सकती है। लेटर इनको 1961 में uh, इनकी डेथ से अराउंड थ्री इयर्स पहले इनको पद्म भूषण से भी नवाजा गया इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। आप देखते हो एक बहुत ही ज़्यादा, हमने बात की कि नेहरू इनको अपना साथी मानते थे और गांधी इनको अपना बेटा कह चुके थे, तो इनके बीच में एक बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो कोइंसिडेंस वाली चीज़ें चलती रहती थी, खासकर नेहरू जी के साथ। इनकी डेथ होती है 1962 फेब 22 आई बिलीव, और उसके जस्ट तीन महीने बाद या चार महीने बाद इंडिया के prime minister, the first prime minister of India, उनकी भी डेथ हो जाती है। ईयर आप सबको पता है 1964 में। Gandhi sorry Nehru ji died around May 1964 और इनकी डेथ आपको अराउंड 22 फेब 1964 सेम ईयर देखने को मिलती है। तो ये बहुत बड़ा एक कोइंसिडेंस है, और भी कई सारे ऐसे कोइंसिडेंस है जो इनके और नेहरू के बीच में चलते रहते हैं, जो शायद हम फर्दर अगली स्लाइड्स पे डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है इनका एक बायोग्राफिकल वर्क था जो काफी फेमस है, जिसको भी एंथ्रोपोलॉजी में या फिर ट्राइबल एथनोग्राफी में, ट्राइबल लाइफ में इंटरेस्ट है, वो इस वर्क को रिफर कर सकता है, the tribal work, the tribal world of Verrier Elwin. Next slide की अगर हम बात करें, नेक्स्ट स्टेप की अगर हम बात करें, तो इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स को हम डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपसे खासकर UPSC सिलेबस के पर्सपेक्टिव में अगर इनके बारे में पूछता है तो इनके रोल कंट्रीब्यूशन में सबसे मेन काम जो आपको इन्यूमरेट करना होता है वो होता है बायोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट, या फिर उनकी उन्होंने क्या बातें कही, उन्होंने क्या काम किए, उनका क्या रोल रहा, अलग अलग अचीवमेंट्स, है ना, लिटरेरी फ्रंट पे हो या नॉन लिटरेरी फ्रंट पे हो। तो सबसे पहले आप देखते हो कि इनका रुझान कहाँ से आया ट्राइबल की लाइफ पे या फिर ट्राइबल लाइफ के अंदर इमर्ज होने का, तो वो इनको पटेल से मिलता है। पटेल, हमने शुरुआती में कहा कि तीनों लोग गांधी, नेहरू और पटेल तीन स्ट्रॉन्ग पिलर्स हैं इंडियन पॉलिटी की अगर आप बात करते हो, अर्ली पॉलिटी की या फिर इंडिपेंडेंस की बात करते हो उस समय के, और तीनों के तीनों किसी न किसी वे में इनको एज ए गाइडिंग फोर्स या फिर इनके साथ एक सपोर्टिंग फोर्स के तौर पे काम कर रहे हैं। तो इनका ट्राइबल के प्रति रुझान भी यहीं से आने को देखने को मिलता है। इससे पहले ही ये ट्राइबल लाइफ या फिर विलेज लाइफ और इन सारी कई सारी चीज़ों में इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट के साथ गांधी जी के प्रभाव में आके जुड़ चुके थे।
पर जो ट्राइबल के अंदर में इनकी एंट्री होती है, ट्राइबल वर्ल्ड का फॉर्मेशन होता है इनके दिमाग के अंदर, वो पटेल जी की देन है। वो इनको इनकरेज करते हैं कि आपको ट्राइबल के ऊपर या फिर उनकी जो प्रॉब्लम्स है, उनकी जो लाइफ है, उसके साथ जुड़ के देखना चाहिए, आपको उनके साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए। और वही टाइम फ्रेम था जब ये ऐसे वर्क को कंडक्ट करना शुरू करते हैं, अपने एथनोलॉजिकल और एथनोग्राफिकल वर्क्स को स्टार्ट करते हैं। 1939 में ये वो ईयर था जब इनकी सबसे पहली जो आप कह सकते हो एथनोग्राफ है, बाइगास की जो ट्राइब है उसके ऊपर पब्लिश होती है। और इसमें ये अलग अलग स्टैंड्स की बात करते हैं, बैगास के सोशल लाइफ की बात करते हैं, उनके रिलीजियस एस्पेक्ट्स की बात करते हैं, उनकी सेक्सुअल लाइफ, प्रोमिस्क्यूटी, कई सारी चीज़ों को सोशल कंस्ट्रेंट में लेके एक एथनोग्राफिकल वर्क करते हैं। साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट था कि उन्होंने इस, इनके ट्रेडिशनल जो इनकी स्लैश एंड बर्न के एग्रीकल्चर, आपने इकोनॉमी में शायद पढ़ा हो या फिर अर्लियर क्लासेस में भी आपको पता हो, शिफ्टिंग कल्टीवेशन का एक फिनोमेना होता है जिसको अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग जगहों पे across India most of the tribal में या फिर अर्ली पीरियड में आपको ये चीज़ कॉमन देखने को मिलती है। और अलग अलग रीजन्स में इसके अलग अलग नाम होते हैं, लोकल नेम्स होते हैं। कहीं पे इसको झूम कहा जाता है तो कहीं पे इसको किसी और नेम के साथ आ, बुलाया जाता है। तो उसके ऊपर इन्होंने कई सारा काम किया। जब ये बैगा पे वर्क कर रहे थे तो इनकी जो वर्क है वो इसके अराउंड भी सेंटर कर रही थी, इस पे भी इन्होंने बातें की, कमेंट्रीज लिखी और साथ ही साथ इस पे भी फोकस इनका रहा कि किस तरीके से जो इंटरमीडियरीज हैं या फिर लैंडलॉर्ड्स हैं, जो जमींदार्स हैं और बाकी लोग हैं, वो किस तरीके से इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और इनकी लाइफ में एक तरह से इस तरीके का इंटरफेरेंस कर रहे हैं कि अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम्स इवेंचुअली ओरिजिनेट होती है, है ना। और इनके के पूरे के पूरे आप देखते हो कि बैगास की जो लाइफ है, उनका जो कल्चर है वो डिस्ट्रॉय हो रहा है। क्यों? लैंडलॉर्ड्स और मिशनरीज, इनको हम साथ में कह सकते हैं कि अलग अलग इंटरमीडियरीज जो हैं। नेक्स्ट आप बात करते हो 1939 में इनका वर्क पब्लिश हो जाता है। 1940 में क्या होता है, इनका एक आइडियोलॉजिकल क्लैश हो जाता है। अभी तक आपने देखा गांधी जी से इनका आ, काफी सामंजस्य वाला है ना, एक दूसरे से काफी प्रभावित रहते थे, वो भी गांधी जी की बहुत रिस्पेक्ट करते थे, गांधी जी भी उनको अपना बेटा लेटर फेज में डिक्लेयर कर दिए होते हैं। लेकिन 1940 में एक ऐसा टाइम आता है जब इन दोनों के बीच में एक आइडियोलॉजिकल क्लैश होता है। रिस्पेक्ट फिर भी है दोनों के लिए, दोनों के मन में एक दूसरे के लिए, पर यहाँ पे वो डिफर करते हैं, कई सारे लोग डिफर करते हैं। पटेल और गांधी जी के बीच में भी आप देखते हो, पटेल और नेहरू जी के बीच में अक्सर आप कई सारे आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस देखते हो, नेहरू और गांधी जी के बीच में भी आप कई सारे इस तरीके के इंस्टेंसेस देखते हो। आप कॉरेस्पॉन्डेंस में जाओ, लेटर्स में जाओ, जो कि नेहरू के ऊपर कई सारे बायोग्राफिकल वर्क्स हैं जिसमें से एस गोपाल का एक प्राइमरी वर्क है, उसमें आप जाके देखते हो, या फिर मॉडर्न कई सारे पब्लिकेशंस हैं जिसको आप प्रेफर करते हो, तो ये सारे चीज़ें आपके सामने, ये डिबेट्स और ये आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स आपके सामने आते हैं। तो सेम ऐसा ही हुआ, जहाँ पे भी विचारधाराएं होती है वो एक दूसरे से कहीं ना कहीं कोई सिंक्रनी में नहीं हो सकता है। हर पॉइंट पे, एक पॉइंट पे आप किसी से राजी हो सकते हो, दूसरे पर राजी हो सकते हो, तीसरे पॉइंट पे आप डिफर जरूर करोगे। तो ये चीज़ होती है खासियत। 1940 में एक इनके बीच में डिबेट हुई। गांधी जी चाह रहे थे कि ट्राइबल की जो एक तरीके से लाइफ है उसमें वो अपनी खादी की मूवमेंट, खादी की जो ड्रेसिंग सिस्टम जो वो बता रहे थे कि सबको वीव करना चाहिए खुद और खादी को यूज़ करना चाहिए, और वेजिटेरियन वेजिटेरियन डाइट के बारे में जो वो कहते थे कि इन दोनों चीज़ को अपनाना चाहिए, तो वो ट्राइबल लाइफ में, क्योंकि ट्राइबल ना कि ना खादी को यूज़ कर रहे थे और उनकी डाइट जो होती है most of the tribals across India अगर आप देखो 99% के आसपास आपको ट्राइबल्स नॉन वेजिटेरियन डाइट को कंज्यूम करते हुए आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इन दोनों चीज़ को गांधी जी बदलना चाहते थे, वो उनको नेशनल मूवमेंट के साथ इंटीग्रेट करना चाहते थे। इस पॉइंट पे इनका एक आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट होता है Verrier Elwin के साथ, जिनका ये मानना है कि हम किसी के कल्चर में सिर्फ हमारी क्योंकि ऐसी रुचि है, हम एक नेशनल मूवमेंट चला रहे हैं, हम उनको इंटीग्रेट करना चाहते हैं अपने पर्पस के लिए या फिर एक ग्रेटर पर्पस के लिए यूज करना चाहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम उनसे उनकी विश को, उनके ट्रेडिशन को, उनके कल्चर को, उनकी लाइवलीहुड, उनके लाइफस्टाइल के जो मोड है उसको भी चेंज कर दें। इंसान की टोटल की टोटल एक एग्रीमेंट होना चाहिए, टोटल फ्रीडम होनी चाहिए अपनी लाइफ और अपनी लाइफ की प्रोसेसेस से रिलेटेड, जिसमें किसी को भी इंटरफेरेंस करने का ना अधिकार है और ना ही उसे ऐसा करने के सोचना चाहिए। तो यहाँ पे दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आता है। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसके ऊपर आप अगर आंसर में, अभी तो हम बायोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस कर रहे हैं इसलिए कई सारे पॉइंट्स को कवर कर रहे हैं, लेकिन अगर आप आंसर के पर्सपेक्टिव में UPSC में बात करो तो जिस चीज पे आपको सबसे अधिक स्ट्रेस आउट करना है वो है ट्राइबल पॉलिसी के ऊपर Verrier Elwin का contribution towards the tribal policy. India का इंडिपेंडेंस हो गया, अलग अलग चीजें, अलग अलग ग्रुप्स, अलग अलग इंस्टीट्यूशंस का फॉर्मेशन हो रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन का के ऊपर ड्राफ्टिंग कमेटी बैठी हुई, कॉन्स्टिट्यूशन का डिस्कशन हो रहा है, सारी चीजें हो जाती हैं, लेकिन ट्राइबल के प्रति हमारी पॉलिसी क्या होगी वो एक बहुत बड़ा डिबेट का फ्रंट होता है। किस तरीके से आप उनको करोगे, क्योंकि ट्राइबल की एक बहुत खास बात होती है जो आप अर्ली पार्ट में देखते थे, अब तो इतने लार्ज पैमाने पे इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन हो चुका है कि ये जो बॉर्डर्स हैं, ये जो लाइन्स है वो काफ़ी ब्लर हो चुकी है। पर अर्लियर टाइम्स में खासकर बिफोर इंडिपेंडेंस आप देखते हो तो ट्राइबल्स के बीच में एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होता था कि वो यूजुअली आइसोलेटेड रहते थे। मेन स्ट्रीम जो पॉपुलेशन होती थी, आप कह सकते हो हिंदू पॉपुलेशन या कहीं पे अगर दूसरी कोई कम्युनिटी की पॉपुलेशन है, उससे वो यूजुअली आइसोलेटेड होते थे। कई सारी ट्राइब्स आपको हिली रीजन्स में देखने को मिलती हैं, वो भी बिल्कुल अपने आप को आइसोलेट करके रखती है। एक अपनी पॉकेट्स होते हैं, क्लस्टर्स होते हैं, गाँव छोटे छोटे होते हैं, उसमें वो अपने आप को डिवाइड करते हैं और एक पूरी तरीके से उनका एनक्लोज्ड एरिया होता है जिसके आसपास उनकी सारी की सारी एक्टिविटीज, चाहे वो लाइवलीहुड हो चाहे वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो, उसी के अराउंड वो इर्द गिर्द घूम रही होती है। इस चीज के ऊपर एक डिबेट हो गई, अलग अलग स्टैंड्स लोगों ने दिए, अलग अलग स्कॉलर्स अपने अलग अलग मत देने लगे। इसमें सिर्फ एंथ्रोपोलॉजिस्ट ही नहीं शामिल थे, पॉलिटिशियंस के भी व्यू आ रहे थे, सोशियोलॉजिस्ट के भी व्यू आ रहे थे, अदर थिंकर्स जो थे या फिर एक्टिविस्ट जो थे वो भी अपनी अपनी राय दे रहे थे। तो अगर इन सारे के सारी जो राय है, सारी की सारी जो अप्रोचेस हैं, इनको हम डिवाइड करते हैं तो तीन मेन स्ट्रीम फ्रेम आते हैं। एक तो इसी से निकलता है कि वो आइसोलेटेड है तो उनको आइसोलेटेड ही रहने दो, और उस स्कीम को बोला गया, उस स्कीमा को बोला गया कि ये आइसोलेशनिज्म की स्कीम होगी। दूसरी जो आती है आपके सामने अप्रोच, वो है एसिमिलेशन की अप्रोच, कि भैया वो आइसोलेटेड ठीक नहीं है, आपको उनको क्या करना होगा, इंडियन सोसाइटी प्रोग्रेस करने वाली है, हमने कॉन्स्टिट्यूशन में कई सारे राइट्स दिए हैं, सेफ गार्ड्स दिए हैं, अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को हमको बना रहे हैं, डीआरडीओ को बना रहे हैं, आईआईटीज को बना रहे हैं, एम्स को बना रहे हैं, डैम्स बना रहे हैं, कई सारे रोड्स बना रहे हैं, डेवलपमेंट वर्क हो रहा है। तो वो सारे फायदे जो हैं वो सिर्फ हम तक ना रह जाए, मेन स्ट्रीम कम्युनिटी ना तक ना रह जाए, ये जो डिसएडवांटेज्ड ग्रुप लाइक ट्राइबल हैं उन तक भी ये चीज़ पहुंचनी चाहिए। तो इसलिए जब तक हम उनको मिलाएंगे नहीं, अपने मेन स्ट्रीम में नहीं ले आएंगे, तब तक वो सारी फैसिलिटीज़ या फिर बाकी सारी चीज़ें जो हैं एक प्रोग्रेसिव वे में अगर उनको हमको देखना है तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाएगी विदाउट एसिमिलेशन। तो दूसरा घड़ा या फिर दूसरा जो एक अप्रोच था वो ये रही कि एसिमिलेट कर दो भाई। ये बहुत लंबे समय तक डिबेट चलती रही। आइसोलेशन के जो फेवर में थे दो इंपॉर्टेंट लोग आप कह सकते हो, इनिशियली Verrier Elwin भी इसी के अप्रोच के ऊपर सहमत थे, और एक ऑस्ट्रियन एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे जिन्होंने काफ़ी सारी साउथ की ट्राइब्स पे और नॉर्थ ईस्ट की ट्राइब्स पे वर्क किया था, जिसको आप कह सकते हो, जिनका नाम है वे, वेरियर हाइमेंडॉर्फ। पूरा नाम इनका क्रिस्टोफर फ्यूरर when हाइमनडॉर्फ करके है, Christopher Führer van Haimendorf, C F V Haimendorf, short में इनको आप हाइमनडॉर्फ कह के बुलाते हो। इन्होंने खास करके अपातनीज और सेंट्रल इंडिया की ट्राइब्स पे कई सारे रिसर्चेस किए थे, और उसके बाद इन्होंने फैक्ट सामने रखा था कि सी अरुणाचल जो ट्राइब है अपातनीज आपके डायनेमिक पोर्शन से भी रिलेवेंट है, अभी कुछ दिनों पहले और कुछ महीनों पहले भी वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही थी, आपके आपको कवर करना रहा होगा डायनेमिक पोर्शन में, तो वो आप जान सकते हो। अरुणाचल प्रदेश की एक ट्राइब है, उनका उन्होंने केस स्टडी दिया कि ये देखिए ये आइसोलेटेड थे, इनका कल्चर इस तरीके से था, इंटरफेरेंस का अमाउंट जो है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में है ज़्यादा नहीं रहा, इस वजह से वो प्रॉस्पर कर रहे थे। और जबकि आप दूसरी कई सारी सेंट्रल इंडिया की और ईस्टर्न इंडिया की ट्राइब्स का एग्जाम्पल दिया, वहां पे एसिमिलेशन और कल्चरल कॉन्टैक्ट जो है मेन स्ट्रीम इंडियन सोसाइटी का ट्राइबल के साथ बहुत ज़्यादा हो चुका था, इस वजह से आप देखते हो उनके बीच में कई सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है थ्रू what means जो लैंडलॉर्ड्स, हमने बात की यहाँ पे कि लैंडलॉर्ड्स और मिशनरीज के साथ, ये वर्क भी आप देख रहे हो किसके बीच का है, बैगास के बीच का है। सेंट्रल इंडिया ईस्टर्न इंडिया की ट्राइब है उस पॉकेट में पाई जाती है अलग अलग जगहों पर, अलग अलग स्टेट्स में। तो ऐसे वर्क आपको बताते हैं कि हाँ ये बात सही है, और उनके बीच में अभी उस तरीके का इंट्रूजन नहीं हो पाया, इसलिए वो थोड़ा सेफली रह पा रहे हैं और अपनी डिग्निटी को, अपनी आइडेंटिटी को, अपने कल्चर को, अपने ट्रेडिशन को बचा के रख पा रहे हैं। तो ये एग्जाम्पल उन्होंने दिया था जिसको Verrier Elwin भी काफी बार जो केस स्टडीज वो यूज करते थे, अपना पॉइंट रखना चाहते थे तो वो इस केस स्टडी को भी यूज करते थे। Verrier Elwin ने इसमें एक और पॉइंट जोड़ते हुए कह दिया कि हम नेशनल पार्क की अप्रोच को अपनाएंगे when we are concerned about the tribal policy, कि ट्राइबल पॉलिसी को हम किस तरीके से रखें। तो ट्राइबल पॉलिसी को हम जैसे नेशनल पार्क्स होते हैं, आपको पता है, आपने इकोलॉजी के लेक्चर्स को जब कवर कर रहे होंगे तो उसमें देखा होगा कि नेशनल पार्क का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, कोर एरियाज होते हैं, बफर एरियाज होते हैं। कोर एरियाज में आपको किसी भी तरह की एक्टिविटीज जो होती है वो करने की अलाउंस नहीं होती है। तो एक सबसे इनर मोस्ट एरिया है, एक आपका आउटर, उसके आउटर पे जो एरिया है वो है, और एक आउटर मोस्ट एरिया है। तो कैफेटेरियाज और बाकी फैसिलिटीज जो है वो आउटर मोस्ट एरिया में भी आपको अलाउड हो जाती हैं। बीच में आपको कई सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स और वो सारी चीज़ें जो आपको लैब्स या कुछ सेटअप करनी होती है, मॉनिटरिंग यूनिट्स आपको सेट करनी होती है, वो चीज़ें आप सेट कर सकते हो, ठीक है। बाहर उसके रेस्ट रूम्स वगैरह ये सारी चीज़ें जो टूरिस्ट फैसिलिटी के लिए आप प्रोवाइड कर सकते हो, लेकिन core area has to be left out. वहां पे कोई इस तरीके की आप कह सकते हो इंट्रूजन या फिर किसी भी तरीके की आप आ, आ, उसके अंदर घुस नहीं सकते हो, और अलग अलग तरीके की चीज़ें जो एक्टिविटीज़ हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ हैं, वो नहीं कंडक्ट कर सकते हो, उसको पूरी तरीके से आपको सेफ गार्ड करके रखना है।
उसी मॉडल को ये चाहते थे कि हम नेशनल पार्क के मॉडल पर रखेंगे और उनके एरिया में एनक्रोच नहीं करेंगे, उनको टोटल फ्रीडम देंगे और उनका जो आइसोलेशन है उसको मेंटेन करके रखेंगे। इसीलिए इस स्कीम को क्या कहा जाता है, आइसोलेशनिज्म भी कहा जाता है, कि जो उनकी आइडेंटिटी है उसका एक मेन पार्ट है आइसोलेशन, तो let them maintain the isolation, अच्छी बात रहेगी। इन दोनों की बात कहो तो इससे डिफर जो करते थे सोशियोलॉजी में, अगर किसी का सब्जेक्ट ट्वेल्थ में या फिर बाद में रहा होगा तो उन्होंने एक सोशियोलॉजिस्ट है, प्रोमिनेंट सोशियोलॉजिस्ट है, उनका नाम आपने सुना होगा, जीएस घुरिये। इनका पूरा नाम I believe Govind Sadashiv Ghurye है। इन्होंने एसिमिलेशन की स्कीम को प्रो किया। इनका कहना था कि बैकवर्ड जो हिंदूज हैं उसके साथ काफी आप देख सकते हो सिंक्रनी होती है किसकी, ट्राइबल पीपल की, और वो बैकवर्डनेस जो है ट्राइबल्स की है ना, सॉरी जो ट्राइबल को इन्होंने कहा कि उनकी जो, ये जो कैरेक्टरिस्टिक है वो बैकवर्डनेस है, और इनकी जो बैकवर्डनेस इसी वजह से आ रही है क्योंकि ये एसिमिलेट नहीं कर पाए मेन स्ट्रीम सोसाइटीज के साथ या हिंदू कम्युनिटीज के साथ। इसीलिए इनको उन्होंने बोला ट्राइबल्स को क्या कि ये बैकवर्ड हिंदूज हैं, ये प्रोग्रेस आउट नहीं कर पाए, और प्रोग्रेस आउट ना करने का वजह जो थी वो ये है कि they were left out, isolated रह गए थे। आइसोलेशन ही वो वजह है जिसकी वजह से ये लोग जो ट्राइबल्स हैं वो बैकवर्ड हो गए। बाकी इनमें और हिंदूज में ज़्यादा डिफरेंस आपको स्ट्रक्चरली नहीं देखने को मिलता है according to him GS Ghurye. ये बात हम नहीं कह रहे, काफ़ी लोग इसको इससे डिफर भी करते हैं। इसलिए हमें क्या जरूरत है कि इस बैकवर्डनेस को अगर हटाना है तो उनको हमको एसिमिलेट कर देना होगा। तो दूसरी बात ये आती है आपके सामने, दूसरा स्कैमा जो है एसिमिलेशन कहा जाता है। इस पर भी सारे लोग एग्री नहीं करते हैं। बाद में ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जाता है, कॉन्फ्लिक्ट मतलब हाथापाई नहीं हो रही है, पर आइडियोलॉजिकल वे में दो लोग कोई किसी कंसेंसस पे नहीं आ पा रहा है। तो इसीलिए थर्ड आपकी एक अप्रोच आ जाती है जिसमें नेहरू जी का काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा। डीएन मजूमदार जो सबसे पहले आप एंथ्रोपोलॉजी सीट या फिर एंथ्रोपोलॉजी का जो स्कूल है, third school of anthropology in University of Lucknow उन्होंने खोला। एंथ्रोपोलॉजी की अगर आप बात कर रहे हो, हम हमने शायद शुरू के लेक्चर्स में डिस्कस नहीं किया, तीन फेजेस में खुला। 1920-21 में आप देखते हो कैलकाटा यूनिवर्सिटी सीयू में सबसे पहला एंथ्रोपोलॉजी का एक डिपार्टमेंट खुलता है। इसको एज अ फेज देखा जाता है एंथ्रोपोलॉजी के इमरजेंस में, जिसको हम बात कर रहे होंगे ऑफकोर्स जब लाइव सेशन में डिस्कस कर रहे होते हैं। इसके बाद आपको सेकंड डीयू में खुलने को देखने को मिलता है द सेम ईयर इंडिपेंडेंस के 47 में, और देन फिफ्टीज के में, जो फिफ्टीज का आप, आप डेकेट कहते हो, वहां पे स्टार्ट में खुला एलयू के अंदर, जिसको डीएन मजूमदार साहब हेड कर रहे थे, डिपार्टमेंट को खोला, इनॉग्रल हेड भी थे वो उसके। तो डीएन मजूमदार सर, और इसके साथ साथ आप देखते हो जवाहरलाल नेहरू खुद जो जिस चीज को बिलीव कर रहे थे वो थी कि हम इन दोनों स्कीम से हटके, इन दोनों स्कैमा से हटके एक अप्रोच को अपनाएंगे जिसको कहेंगे इंटीग्रेशन या फिर इंटीग्रेशनिज्म। इंटीग्रेशन क्या करेगा, न वो पूरी तरीके से इनको आइसोलेट करेगा, न वो जबरदस्ती इनको एसिमिलेट करेगा, न उनको पूरी तरीके से छोड़ दो, ना उनको जबरदस्ती खींच के ले आओ और मेन स्ट्रीम सोसाइटी में मिला दो। तो इसके बीच में आप क्या कर सकते हो, अपनी स्कीम्स को अपने डेवलपमेंट वर्क तक उनको उन तक पहुंचाओ, अवेयरनेस जनरेट करो और उनकी कंसेंसस, उनकी आप तरीके एक सहमति लेके उनको सारी चीज़ें बताओ, अवेयर कराओ, और उनके एग्रीमेंट के बाद ही जो डेवलपमेंट वो पाना चाहते हैं, जो चीज़ जो मोड वो रखना चाहते हैं वो आप करो, जबरदस्ती आप कोई चीज़ नहीं कर रहे होगे। तो इंटीग्रेट करने का मतलब है मेन स्ट्रीम सोसाइटी से आप जोड़ रहे हो, जोड़ना एसिमिलेशन में भी था, पर वहां पे आप क्या कर रहे हो, एक तरीके से उनके कंसेंसस या फिर उनकी फ्रीडम को आ, उनके कल्चर को आप एक उतने रिस्पेक्ट से नहीं ट्रीट करो जितना इंटीग्रेशन में करोगे। तो ये एक लास्ट पॉइंट आया था जिसपे डी एन मजूमदार और पंडित जवाहरलाल नेहरू एक कंसेंसस पे थे। दोनों लोग का मानना था कि ये स्कैमा बेस्ट रहेगा। बाद में Verrier Elwin भी ऐसे ही स्कैमा पे आ गए थे, वो भी वो उसको एसिमिलेशन से ज़्यादा ट्रीट करते थे कि ठीक है हमको मिला लेना चाहिए क्योंकि लेफ्ट आउट करेंगे तो कई सारे डेवलपमेंट पर नहीं हो पाएंगे। तो वो एक तरीके से एग्री करने लगे थे जवाहरलाल नेहरू और डी एन मजूमदार की जो ये बात थी। तो ये तीन तरह के स्टैंड्स थे जिसमें से आप देख सकते हो Verrier Elwin का जो कंट्रीब्यूशन के तौर पे हम देखें तो आइसोलेशन, यानी कि आप कल्चर को डिस्टर्ब मत करो। अब आपके अलग अलग व्यूज हो सकते हैं अगर आप इस पर सोचो कि कौन सा स्कैमा है अच्छा है, ठीक है, लेकिन एंथ्रोपोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजिस्ट का क्या मेन एक दिमाग में मेन फ्रेम होता है कि आप किसी की आइडेंटिटी को डिस्टर्ब मत करो। हर कल्चर की अपनी एक ब्यूटी है और उसको वैसे ही मेंटेन रहने दो। आप अपनी समझ से आप अपने को खुद ज़्यादा डेवलप समझते हो या अपने आप को ज़्यादा प्रोग्रेसिव समझते हो, सुपीरियर समझते हो, तो ये मतलब नहीं कि आप दूसरे इंसान को जिसको आप इंफीरियर समझ रहे हो ज़बरदस्ती अपने फोल्ड में खींच के ले आओ बिना उसके मंजूरी के। तो इसीलिए क्योंकि ये कोर एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं और ज़्यादातर कोर एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो हैं वो एक रिलेटिविज्म के कॉन्सेप्ट में मानते हैं। हम कई सारे टर्मिनोलॉजीज डिस्कस करेंगे तो आज इसके ऊपर ज़्यादा नहीं जाएंगे क्योंकि अकेले में अपने आप पे एक half an hour forty five minutes का या फिर इवन मोर देन that उसके ऊपर बात हो सकती है। तो वो इस तरीके से देखते हैं कि हर कल्चर की ब्यूटी है, उसको अपहोल्ड करो, उसको रिस्पेक्ट करो, अपने चश्मे से दूसरे के कल्चर को ना देखो। तो ये बात होगी इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स की। और कुछ देखते हैं यहाँ पे जो हमने वीडियो के स्टार्ट में ही कह दिया था, 1930 में गांधी जी ने इनको डिक्लेयर कर दिया था कि सन है। 35 में आपने क्या देखा कि उन्होंने हिंदुइज्म में कन्वर्जन हो गया, ठीक है, और 1940 में वो उनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट आया आइडियोलॉजिकल लेवल पे, कोई वो ऐसा लड़ाई झगड़े वाला उस तरीके का नहीं था। तो गांधी जी के साथ इनके जो रिलेशन है वो तीन पॉइंट में डिवाइडेड है। थर्टी में वो बहुत ज़्यादा इन लोग के बीच में एक रिस्पेक्टफुल या फिर एक तरीके से एक दूसरे के प्रति जो है वो रिस्पेक्ट वाली भावना आपको देखने को मिलती है। थर्टी फाइव में इतनी ज़्यादा वो पीक आउट करती है कि इवन अपने मिशनरीज के जो वर्क थे, क्रिश्चियन मिशनरी का जो काम करते थे, उसको छोड़ करके क्या किए, हिंदुज्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। लेटर ऑन 1914 में इनके बीच में वो एक आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलता है। नाउ रामचंद्र गुहा, आप सबने शायद नाम सुना होगा, UPSC से प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर हिस्ट्री किसी का सब्जेक्ट होगा एट ग्रेजुएशन और एट एनी अदर लेवल, तो उन्होंने नाम सुना होगा रामचंद्र गुहा का। बहुत ही प्रोलिफिक राइटर है और कई सारी बेस्ट सेलिंग बुक्स इनकी है। एक तो जो, जो शायद आपने सबने सुनी होगी, कई सारे सिविल सर्वेंट्स और ब्यूरोक्रेट्स भी उस बुक को अपनी टेबल पे रख के रखते हैं, बाइबल ऑफ हिस्ट्री भी कई बार लोग कहते हैं मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में, जिसका नाम है इंडिया आफ्टर गांधी। तो वो बुक के राइटर हैं रामचंद्र गुहा। कई सारी और बुकें makers of modern India, makers of Asia, modern Asia करके उन्होंने बुकें लिखी हैं। वैसे ही एक बुक इनकी काफ़ी ज़्यादा वो प्रभावित थे, तो बायोग्राफिकल वर्क इन्होंने दिया है Verrier Elwin के ऊपर रामचंद्र गुहा जी ने। बुक का नाम है सेवेजिंग द सिविलाइज्ड। इसको यहाँ पे आप अगर किसी को इंटरेस्ट हो तो जाके इसको रेफर कर सकता है, पढ़ सकता है।
काफ़ी अच्छी हेल्दी साइज की बुक है, तो जिसके पास टाइम हो, I am not suggesting और recommending anyone to read this book specifically for anthropology, पर अगर किसी का इंटरेस्ट है, टाइम है, या फिर वो प्रिपरेशन में अपने इतना टाइम निकाल सकता है, तो as it is a good read, time pass के लिए अच्छी रीड है, आप पढ़ सकते हो, जानकारी आपकी बढ़ेगी, खासकर Verrier Elwin के बारे में और इंडिया की ट्राइबल पॉलिसी इस तरह की चीज़ों के बारे में। 1940 का जो टाइम है, यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट आए, इसके बाद का जो इनका टाइम है वो थोड़ा ज़्यादा कॉन्फ्लिक्टिंग है। एक हमने बात की कि एंजल्स, लोग इन्हें बुलाते थे, ट्राइबल्स भी इन्हें बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, ट्राइबल समाज जो है, कोई एंजल, कोई सेवियर, कोई गार्जियन ऑफ ट्राइबल लाइफ या फिर ट्राइबल इंडिया कहता था इनको। लेकिन फोर्टीज़ का जो टाइम है वहाँ पे लोग बढ़ जाते हैं, कुछ लोग इनको फोर्टी के बाद भी वैसे ही गार्जियन मानते हैं और सेवियर मानते हैं, लेकिन फोर्टी के बाद इनके जो कुछ वर्क थे उसके ऊपर कई लोग एक क्रिटिकल व्यू भी रखते हैं। फोर्टी में इन्होंने क्या किया, एक राजगोंड, गोंड ट्राइब आपको पता है सेंट्रल इंडिया की, एक राजगोंड गर्ल से शादी की, स्कूल में थी, I think the age of that girl was around thirteen years, और कोसी नाम था उनका जो इनकी थी, उनसे इन्होंने मैरिज कर ली, ठीक है। एक बेटा भी हुआ और बहुत अच्छी बात है, एक कोइंसिडेंस वाली बात है जो हमने कहा था कि कोइंसिडेंस काफ़ी बार आपको देखने को मिलेंगे। इन्होंने उस बच्चे का नाम भी रख दिया, 41 में वो बेटा होता है इनको, और उन्होंने इसका नाम रख दिया जवाहरलाल, we have written this here. तो जवाहरलाल नेहरू के ऊपर ही उन्होंने अपने बेटे का नाम भी रखा, आई थिंक जवाहरलाल कुमार उन्होंने नाम रखा हुआ था। तो लेटर क्योंकि बहुत जल्दी उसकी मेरे ख्याल से next year within few years उसकी बेटे की मौत भी हो जाती है। लेकिन इनको बात अगर हम देखें यहाँ पे कोसी से रिलेटेड क्या बात हुई, 1940 में शादी की, 41 में इनका बेटा होता है, बेटा भी बाद में उसकी डेथ हो जाती है और बाद में ये अबेंडेंट करके चले गए होते हैं। तो कई लोग इस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है कि क्योंकि उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, उनको सोसाइटी के अंदर का व्यू चाहिए था, और किसी को भी आपको नज़दीकी तौर पे जानना है, किसी की सोसाइटी को जानना है, तो आपको उसका पार्ट बनना होगा, क्योंकि वैसे कोई आप किसी की सोसाइटी में जाओगे तो उसको लगेगा कि इंट्रूजन कर रहे हो आप, है ना, आप बाहरी हो, अब खासकर कोई यूरोपियन हो, यूरोपियन के कारण तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है कि कोई अपनी सोसाइटी में क्यों एक्सेप्ट करेगा। तो कई लोग कहते हैं कि इन्होंने सिर्फ उस इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए इनसे शादी की थी और बाद में अबेंडन करके चले गए थे। और सिर्फ यहीं पे नहीं होता है, later on he married another girl, उनका नाम शायद लीला था, हाँ यहाँ पे आपको दिया हुआ है ईयर, ये आपके सामने यहाँ पे इन्होंने रीमैरिड किया, लीला नाम की बुक जो, जो कि वो भी गोंड से थी। यहाँ पे आप कह रहे हो राजगोंड की ट्राइब से थी, और यहाँ पे प्रधान गोंड जो कि एक और गोंड के अंदर में आप सब एथनिक ग्रुप या सब ट्राइब के तौर पे आप इसको देखते हो, उनसे शादी की इन्होंने। और फिर क्या होता है कि बाद में इनके तीन बेटे उनसे भी होते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग इनकी लाइफ रही है। ट्राइबल से शादी कर रहे हैं, यूरोपियन होकर मिशनरी में काम करते थे, हिंदुइज्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, इंडिया के तीन पॉलिटिकल फिगर्स जो इतने बड़े एनिमेटिक पिलर्स हैं, एक स्टैंड एक अपने आप में इतनी बड़ी पर्सनैलिटीज़ हैं, उनके साथ इनके इतने कॉर्डियल रिलेशनशिप थे, इतने क्लोज रिलेशनशिप थे। एम एन श्रीनिवास अगेन बहुत इंपॉर्टेंट सोशियोलॉजिस्ट है, एंथ्रोपोलॉजी में भी आप इनकी थ्योरीज को पढ़ते हो, है ना। तो एम एन श्रीनिवास जो है उन्होंने इनके ऊपर एक कमेंट कहा था, वो भी क्रिटिकल थे इनके ऊपर, इनके वर्क के ऊपर। इन्होंने कहा he was the last most distinguished amateur amateur anthropologist. तो इन्होंने इनको एंथ्रोपोलॉजिस्ट नहीं कंसीडर किया, इनके वर्क को थोड़ा बचकाना या अधूरा मानते थे। क्यों? क्योंकि इनका कहना था कि इनका जो वर्क है वो पॉपुलर तो किया है एंथ्रोपोलॉजी को या ट्राइबल स्टडीज जो है उसको इंडिया में पॉपुलर तो किया है, पर इनका फोकस जो है वो मैरिज, रिचुअल्स और खासकर सेक्स और प्रोमिस्क्यूटी के ऊपर काफी था, जो ऑफकोर्स किसी को भी आप किसी भी ट्राइब कम्युनिटी की ये सारी चीजें बताओगे तो काफी इंटरेस्ट आउट होता है, ठीक है। लेकिन ट्राइबल वेलफेयर के लिए या फिर उनकी economy, polity, social organisation, structural basis, जो सारी चीजें एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट का मेन फ्रेम होता है जिसको स्टडी करता है, उस पर इन्होंने इतना इंटेंस वर्क नहीं किया था। तो पॉपुलर बेशक इन्होंने किया था पर वो एक ऊपर ऊपर के वे से किया था, अंदर उनका इतना काम नहीं था, इसीलिए इनके वर्क को वो थोड़ा अधूरा, इनकम्प्लीट या फिर चाइल्डिश मानते थे M N Srinivas as a scholar. तो ये बात हुई आज के लेक्चर में यहाँ पे बहुत ही प्रोमिनेंट, बहुत ही मेजर एंथ्रोपोलॉजिस्ट, एथनोलॉजिस्ट और ट्राइबल एक्टिविस्ट जिनका योगदान हम हमेशा से पढ़ते आए हैं जब भी इंडिया की ट्राइबल पॉलिसी की बात होती है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम अगेन किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आएंगे, डिस्कस करेंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी रिलेवेंट हो एंथ्रोपोलॉजी UPSC सिलेबस के लिए भी, और मे बी अगर वो क्लैश करता हो कहीं से आपको हेल्प मिलती हो जीएस के डायनेमिक या पोर्शन को कवर करने में भी। तो have a nice day.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।